नमस्कार दोस्तों, SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। तो सबसे पहले इस न्यू ईयर के लिए हमारी तरफ से आपको और आपके परिवार वालों को जो है नए वर्ष की बहुत बहुत बधाई हो और शुभकामनाएँ हैं। और इस बार जो है आपके जो भी ड्रीम्स है तो वो जो है आप ज़रूर अचीव करो। तो आप ये रेजोल्यूशन के साथ जो है अपना तैयारी करो और साथ में जो भी हम आपको यहाँ पे प्रोवाइड करा रहे हैं तो आप जो है उसको स्ट्रिक्टली फॉलो करते चलो, तो आप लोग जो है अपने ड्रीम को जरूर अचीव करोगे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो है आपका Delhi subordinate service selection board की तरफ से जो है वैकेंसी निकाली गई है आपकी जेई का। तो आप लोग देखिए official website पे आने के बाद इसका जो है डिटेल नोटिफिकेशन आप लोग देख सकते हो। तो यहाँ पे जो है आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाए जो आपका ये एडवर्टीजमेंट आपका आया हुआ है। तो देखिए इसमें जो है आपका यहाँ पे दो ब्रांच के लिए, एक आपका सिविल और इलेक्ट्रिकल के लिए है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देखेंगे सिविल ब्रांच वालों का जो इन्होंने पोस्ट आपका निकाला हुआ है। और देखिए ये जो है आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने का स्टार्ट आपका हो जाएगा ये और दस एक दो हज़ार बाईस आपका स्टार्ट होगा। दस जनवरी से स्टार्ट आपका होगा एप्लीकेशन को फिल करना। और क्लोजिंग डेट है इसका आपका नौ फरवरी दो हज़ार बाईस है। तो अभी टाइम है आपका फॉर्म फिल करने में, तो आप लोग जो है सारा चीज़ ध्यान से देख लेना, इसका सिलेबस और जितने भी चीज़ है वो सारा कुछ देखते हुए आप लोग इसका प्रिपरेशन करना। तो देखिए यहाँ पे बात करते हैं जूनियर इंजीनियर सिविल वालों का। तो इसमें देखिए जो टोटल पोस्ट इन्होंने निकाला हुआ है ये सारे डिपार्टमेंट पे आपके हैं, जो कि आपका ये सारा चीज़ मिला के टोटल जो वैकेंसी आपका है इसके अंदर में वो है आपका फाइव सेवेंटी फाइव है। तो इसमें देखिए अच्छा खासा वैकेंसी है सिविल ब्रांच वालों के लिए, जो है एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है इसके अंदर में। और कैटेगरी वाइज भी आप जो है यहाँ पे देख सकते हो you R, E W S और इसके साथ में जो ओ बी सी की एस टी एस सी कितनी है। और यहाँ पे देखिए दिया हुआ है आपका यहाँ पर कि ऑनलाइन एप्लीकेशन ही आपका जो है एक्सेप्ट किया जाएगा और बाकी आपको जो है कोई भी पोस्ट या उसके थ्रू नहीं सेंड करना है। तो ये कुछ इन्होंने मेंशन किया हुआ। अब यहाँ पे देखिए जो आपका वैकेंसी इन्होंने मेंशन किया हुआ है, तो इस केस में यहाँ पे जो डिपार्टमेंट वाइज जैसे इन्होंने दे दिया है कि कितना वैकेंसी है आपका, और एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो इन्होंने सबके लिए जो है आपका मेंशन करके दिया हुआ है। तो आप लोग देख लेना कि कौन सा जो है आपका डिपार्टमेंट है उसमें क्या इन्होंने मांगा हुआ है। इनफैक्ट जितने भी दिया हुआ है तो सभी में देखिए जो असेंशियल क्वालिफिकेशन है आपका, तो वो इन्होंने मांगा हुआ है डिग्री आपका सिविल ब्रांच में होना चाहिए। तो जो है आप लोग इसमें एलिजिबल हो अप्लाई करने के लिए, तो सिंपली डिग्री आपका होना चाहिए। और इसके साथ में जो है आपका दिया हुआ है और करके, अगर आपने डिग्री नहीं भी किया हुआ है, अगर आपने डिप्लोमा सिर्फ किया हुआ है सिविल इंजीनियरिंग में तो भी इसमें अप्लाई कर सकते हो। लेकिन इसके साथ में जो है आपके पास टू ईयर का प्रोफेशनल एक्सपीरियंस भी होना चाहिए आपका सिविल इंजीनियर में। तो अगर आपने डिग्री किया हुआ है तो आप अप्लाई कर सकते हो, यहाँ पे कोई बाउंडेशन नहीं है इसकी। और, और करके दिया हुआ है आपका यहाँ पर कि अगर आपने डिप्लोमा किया हुआ है, डिग्री आपने नहीं किया हुआ है, तो उसके साथ में आपका दो ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो यहाँ पे मैक्सिमम लोग हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि बी बी टेक वाले होंगे, तो उनके लिए जो है ये चांस अच्छा है यहाँ पे।
और एक्सपीरियंस देखिए इसमें कोई भी एसेंशियल या डिजायरेबल कुछ भी नहीं मांगा गया आपका यहाँ पर। और इसमें देखिए हम बात करते हैं आपका एज लिमिट का, तो एज लिमिट देखिए इन्होंने रखा हुआ आपका 18 से 27 का, यानी कि मिनिमम 18 है और मैक्सिमम इन्होंने 27 यहाँ पे रखा हुआ है। और बाकी देखिए इसमें एज लिमिट का बेनिफिट तो मिलेगा ही, जो लोग ओबीसी या फिर जो S T S C candidate से जो बिलोंग करते हैं उनको, तो उनको तो दिया ही जाएगा आपका as per the government norm जो भी आपका रहता है। तो ये तो आपका हो गया डिपार्टमेंट जो भी आपका था। इसके बाद देखिए जो सेकेंड डिपार्टमेंट था आपका इसके अंदर में दिल्ली म्यूनिसिपल, दिल्ली, इसमें आपका साउथ दिल्ली म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन का, तो इसमें जो 48 वैकेंसी है तो इसके लिए भी देखिए इन्होंने मांगा हुआ है आपका डिग्री इन सिविल इंजीनियरिंग। वो इनफैक्ट देखिए वही सेम चीज़ आपका है, दो ईयर का प्रोफेशनल एक्सपीरियंस अगर आपने डिप्लोमा किया हुआ है तो, और कोई भी एक्सपीरियंस या फिर जो है आपसे नहीं मांगा गया हुआ है। एज लिमिट भी आपका देखिए इसमें वही है, 18 से 27 के बीच में आपका होना चाहिए। इसके बाद देखिए आपका अगला इसमें है ईस्ट दिल्ली म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन, तो इसमें 123 पोस्ट है आपका। इसके लिए भी एजुकेशन क्वालिफिकेशन इन्होंने मांगा हुआ है डिग्री इन सिविल इंजीनियरिंग, और अगर आपने डिप्लोमा किया हुआ है तो उसके साथ में दो साल का एक पर प्रोफेशनल एक्सपीरियंस होनी चाहिए। तो इनफैक्ट देखिए यहाँ पे जितने भी आपके पोस्ट निकाले गए हैं, आप यहाँ पे और भी देख सकते हो दिल्ली एग्रीकल्चर मार्केटिंग बोर्ड का जो है, तो इन सभी में आपका देखिए इन्होंने डिग्री ही सिर्फ मांगा हुआ है आपका। आप देख सकते हो यहाँ पे इसके अंदर में देखिए दोस्तों ये जो आपका दिया हुआ है दिल्ली एग्रीकल्चर मार्केटिंग का, इसमें देखिए इन्होंने कुछ यहाँ पे दे दिया है आपका कि जैसे कि आपके पास जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है इसमें आपका डिप्लोमा होना चाहिए सिविल इंजीनियरिंग से, और इसमें देखिए कोई भी डिजायरेबल जो है इसमें नहीं मांगा हुआ है। एक्सपीरियंस के साथ में एसेंशियल है आपका कि आपके पास दो साल का ये होना चाहिए, बिल्डिंग या कंस्ट्रक्शन डेवलपमेंट वर्क में आपका होना चाहिए, तो जो है आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। तो आप लोग नोटिफिकेशन के एक बार अच्छे से देख लेना, उसके बाद ही फॉर्म को फिल करना। किसी किसी में देखिए यहाँ पे डिप्लोमा ही सिर्फ मांगा हुआ है इन्होंने, ये एसेंशियल है आपका। और एज लिमिट की बात करते हैं तो इसमें देखिए अठारह से सत्ताईस ही है आपका यहाँ पर। फिर इसके बाद देखिए अगला जो इसमें डिपार्टमेंट है आपका दिल्ली जल बोर्ड में, तो इसमें देखिए टोटल जो है आपका 98 वैकेंसी था इसके अंदर में, और इसके लिए जो इन्होंने क्वालिफिकेशन देखिए इन्होंने मांगा हुआ है तो वो है आपका degree in civil engineering from a recognise university. ये आपका है, अगर डिग्री किया हुआ तो अप्लाई कर सकते हो, या तो फिर और करके दिया हुआ है कि थ्री इयर्स का डिप्लोमा अगर आपके पास है सिविल इंजीनियरिंग का तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हो, और साथ में दो साल का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, ये जो इन्होंने दिया हुआ है इस डिपार्टमेंट में। और इसमें कोई भी यहाँ पे डिजायरेबल में जैसे एक्सपीरियंस में कोई नहीं मांगा हुआ, ये डिग्री वालों के लिए है, डिप्लोमा वालों के लिए तो यहाँ पे जैसे इनके इनके पास दो साल का एक्सपीरियंस तो होना ही चाहिए। तो आप लोग देख लेना कौन से डिपार्टमेंट में, इनफैक्ट जितने भी इंपॉर्टेंट इसमें जो डिपार्टमेंट मतलब जो पोस्ट है मैक्सिमम, तो उसमें आपका सिविल का डिग्री अगर आपके पास है तो आप अप्लाई कर सकते हो। इसके साथ में आप देखिए अगला आपका इसके अंदर में है वो है आपका Delhi urban shelter improvement board. तो इसके अंदर में देखिए यहाँ पे टोटल जो है 75 पोस्ट है आपका। एजुकेशन क्वालिफिकेशन इन्होंने मांगा हुआ है ग्रेजुएट इन सिविल इंजीनियरिंग, और करके इन्होंने दिया हुआ है diploma holding in civil engineering with two year का एक्सपीरियंस। तो सभी में आपका यहाँ पे सिविल का बस डिग्री आपके पास है, और कुछ ही पोस्ट है कि जिसमें कि सिर्फ ओनली डिप्लोमा मांगा हुआ है।
तो वो है आपका, वो देख लेना आप लोग, ऊपर में सब कुछ दिया हुआ है। इसके बाद देखिए और भी है इसमें दिल्ली ट्रांसको लिमिटेड, इसमें आपका टोटल 19 वैकेंसी है। इसमें भी डिग्री इन्होंने मांगा हुआ है सिविल इंजीनियरिंग से, और या करके आपका पास सिविल, अगर आपके पास डिप्लोमा है सिविल इंजीनियरिंग में तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो, साथ में दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो ये कुछ इन्होंने सब कुछ मेंशन करके दे दिया है। और एज लिमिट भी देख लेना आप लोग, किसी में जो है आपका, किसी में अट्ठाईस साल भी है, किसी में आपका मैक्सिमम ट्वेंटी सेवन ही है आपका दिया हुआ है इन्होंने। फिर इसके बाद देखिए यहाँ पे आपका एक और है, इसके अंदर में Delhi state industrial infrastructure development corporation, तो इसमें 52 पोस्ट है आपका। और इसमें जो क्वालिफिकेशन है एसेंशियल में आपका फुल टाइम डिग्री होना चाहिए, थ्री इयर्स का डिप्लोमा होना चाहिए सिविल इंजीनियरिंग से। तो ये जो है मेंशन करके इन्होंने सब कुछ दे दिया है, तो आप लोग अपने अकॉर्डिंग देख लेना। इसमें देखिए जो एज लिमिट है आपका तो वो 18 से 30 है। तो एज लिमिट जो है आपका किसी में ज़्यादा भी है और मैक्सिमम पोस्ट में इनफैक्ट जो है आपका 27 ही है जो इन्होंने निकाला हुआ, जो जिसमें कि ज़्यादा वैकेंसी है आपका। और भी आप यहाँ पे देख सकते हो, जैसे कि आपका अगला है इसमें इरिगेशन एंड फ्लड कंट्रोल, इसके अंदर में टोटल 59 पोस्ट है आपका। और जो क्वालिफिकेशन इन्होंने मांगा हुआ है तो वो है आपका डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग से होना चाहिए आपका। इसमें केवल डिप्लोमा ही इन्होंने सिर्फ मांगा हुआ है। और देखिए यहाँ पे जो एज लिमिट है आपका तो वो है अठारह से सत्ताईस तक के बीच में है। तो आप लोग जो है जब भी फॉर्म फिल करोगे तो आप लोग ये सारा चीज़ ध्यान में रखते हुए फिल करना कि किस में आप एलिजिबल हो और किसमें नहीं हो। मैक्सिमम जो पोस्ट है आपका तो उसमें डिग्री वाले अलाउड हैं। और भी आप यहाँ पे देख सकते हो जितने भी पोस्ट आपके निकाले गए हैं, तो इस तरीके से यहाँ पे जो जितने भी दिया तो आप देख सकते हो यहाँ पर। और क्वालिफिकेशन के रिगार्डिंग भी इन्होंने दे दिया यहाँ पर कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपका क्या होना चाहिए। और यहाँ पे देखिए हम बात करते हैं आपका एप्लीकेशन फ़ीस का, तो ये जो है आपको ऑनलाइन मोड से पे करना, हंड्रेड रुपीज़ इन्होंने एप्लीकेशन फ़ीस आपका रखा हुआ है। तो जो लोग भी तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए फ़ीस कोई ज़्यादा यहाँ पे ज़्यादा नहीं है, तो सभी लोग फिल कर देना इसको। और ये अच्छा चांस है जो जो सिविल ब्रांच से बिलोंग करते हैं ये। अब यहाँ पे देखिए हम बात करते हैं आपका एग्जाम पैटर्न का। तो देखिए इन्होंने जो एग्जाम पैटर्न आपका इन्होंने जो रखा हुआ स्कीम जो रखा हुआ है इन्होंने, तो ये जो है आपका जैसे टू टीयर एग्जामिनेशन आपके होंगे, टीयर वन और टीयर टू। तो ये जो पोस्ट है जिसमें भी सिविल या सेक्शन ऑफिसर सिविल के जितने भी है उन सब में आपका जो है टीयर वन और टीयर टू आपके रहेंगे। तो आप जो है यहाँ पे देख सकते हो जो टीयर वन है इसके अंदर में आपका जो है दो सेक्शन आपका रहने वाला है, सेक्शन ए और सेक्शन बी। तो देखिए जो सेक्शन ए है इसके अंदर में आपका जो है क्वेश्चन आएंगे आपके जनरल अवेयरनेस से, जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग से, अर्थमेटिक एंड न्यूमेरिकल एबिलिटी यानी जो मैथमेटिक्स आप लोग पढ़ते हो देते हो वही आपका है, और साथ में test of Hindi language, Hindi भी आपका आएगा और साथ में जो है आपका इंग्लिश का भी आएंगे और कंप्रिहेंशन भी आपके आएंगे, ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स का ईच आपके आएंगे। तो इस तरीके से आपका हिंदी इंग्लिश इसमें दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ये जो है पोर्शन और जनरल अवेयरनेस का, इसका हम आपको क्लास प्रोवाइड कर देंगे, तो आपका जो है अच्छे से तैयारी हो जाएगा। और ड्यूरेशन जो रहेगा आपका, देखिए इन्होंने दो आवर का रखा हुआ है ड्यूरेशन इसके लिए। और क्वेश्चन जो आपके रहेंगे तो सारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेंगे आपके, टोटल हंड्रेड क्वेश्चन रहेगा हंड्रेड मार्क्स का। तो ये जो है आपका एक मार्क्स का एक क्वेश्चन आपका रहेगा।
और देखिए जो सेक्शन बी है तो ये ऑब्जेक्टिव मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपके रहेंगे आपके सब्जेक्ट कंसर्न से, मतलब जो भी आप पोस्ट अप्लाई करोगे या ब्रांच अप्लाई करो, मतलब उसी से आपका डिसिप्लिन वाइज रहेगा आपका हंड्रेड मार्क्स का रहेगा आपका हंड्रेड क्वेश्चन। और इसके साथ में देखिए तो आपका टीयर वन का हो गया। टीयर टू में देखिए इन्होंने आपका मेंशन किया हुआ है कि ये जो है इसके अंदर में आपका जैसे पार्ट वन है और इसके साथ में नीचे आप और भी देख सकते हो पार्ट टू भी है। तो पार्ट वन में देखिए इसमें जो है आपका हंड्रेड क्वेश्चन आएगा हंड्रेड मार्क्स के, और इसमें देखिए जो आपका टाइम ड्यूरेशन दिया जाएगा आपका टू आवर थर्टी मिनट्स का। तो इसमें देखिए क्वेश्चन जो आपका रहेगा objective type multiple choice question रहेंगे आपके। इसमें जो है आपका एंटायर सिलेबस को आपका कवर करेंगे, ये क्वालिफाइंग सब्जेक्ट जो भी इसमें आप अप्लाई करोगे उसी से आपका पूछा जाएगा। और इसके साथ में देखिए यहाँ पे जो पार्ट टू है आपका, तो इसमें जो है फिफ्टी क्वेश्चन आपका आने वाला है इसके अंदर में। और इन्होंने देखिए जो मार्क्स रखा हुआ है वो हंड्रेड मार्क्स का है। तो इसमें देखिए objective type multiple choice question आपके रहेंगे। तो ये जो है आपका आपके कॉन्सेप्ट पे, प्रॉब्लम सॉल्विंग कैपेसिटी पे, ability to comprehend context and theoretical aspect, तो ये उनसे आपका क्वेश्चन आएगा। तो इससे आपका हंड्रेड मार्क्स का आने वाला है। तो इनफैक्ट ये भी टेक्निकल सेक्शन ही आपका ये रहने वाला है। आप लोग पेपर देख लेना प्रीवियस ईयर का, आपको आइडिया हो जाएगा इससे रिलेटेड। और जो क्वेश्चन पेपर आपका आएगा तो हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आपका ये आएगा। और यहाँ पे देखिए हम बात करते हैं आपका रिजर्वेशन का बेनिफिट्स का, तो ये किनको मिलेगा। तो देखिए जो भी candidate S T S C O B C से जो बिलोंग करते हैं तो उनको तो दिया ही जाएगा। यहाँ पर आपका जो ये गवर्नमेंट ऑफ दिल्ली के द्वारा जो आपको जो दिया जाता होगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, तो वही जो है एलिजिबल होंगे। और इसके साथ में देखिए यहाँ पे इन्होंने ये भी क्लियर कट करके मेंशन आपका किया हुआ है कि जो भी कैंडिडेट अगर यहाँ पे जैसे सर्टिफिकेट आप देते हो अपना S T S C O B C का रिजर्वेशन के लिए फिर एज बेनिफिट के लिए, तो आपका जो है ये सारे जो फॉर्मेट जो भी इन्होंने मेंशन किया हुआ है तो वो जो है आपका कट ऑफ डेट से पहले का होना चाहिए, नौ दो दो हज़ार बाईस के पहले का आपका होना चाहिए। अदरवाइज जो है आपको फिर ये कंसिडर नहीं करेंगे और वो जो है आपको जनरल कैटेगरी में डाल सकते हैं ये। तो ये इन्होंने मेंशन करके दिया हुआ है आपका। और इसके साथ में ओबीसी के लिए इन्होंने मेंशन किया हुआ है कि जो कैंडिडेट ओबीसी मतलब दिल्ली के जो हैं, जो नोटिफाई किए गए हैं गवर्नमेंट ऑफ एनसीटी दिल्ली के द्वारा, तो आपका जो है वहीं से आपका होना चाहिए, अदरवाइज आपको फिर कंसिडर नहीं किया जाएगा, बेनिफिट आपको रिजर्वेशन का नहीं दिया जाएगा आपका। तो आप लोग ये देख लेना, इसका भी जो है आपका दिल्ली से ही होना चाहिए। और आप लोग जो है वापस फिर से official website पे जाने के बाद जो आपका दिया हुआ इलेक्ट्रिकल ब्रांच वालों का इसका भी नोटिफिकेशन देख सकते हो। इसमें भी जो है आपका वही सेम चीज़ है, और दस जनवरी से स्टार्ट होगा आपका और लास्ट डेट है इसका नौ फरवरी दो हज़ार बाईस का। और इसमें जो नंबर ऑफ पोस्ट की हम बात करते हैं तो आप लोग डिपार्टमेंट वाइज देख लेना। टोटल जो है आपका ये एक सौ सोलह वैकेंसी इन्होंने निकाला हुआ है। तो इसमें जो है क्वालिफिकेशन से रिलेटेड जो भी आपका है तो ये सारा चीज़ देखिए उसी तरीके से है आपका, जो भी डिपार्टमेंट में है आपका यहाँ पर दिया हुआ पोस्ट है। तो इसमें इन्होंने क्वालिफिकेशन में जो है आपका इन्होंने मांगा हुआ है degree in electrical engineering from recognise university और इक्विवेलेंट, या तो फिर करके दिया हुआ है डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग और साथ में दो साल का एक्सपीरियंस आपका होना चाहिए। तो ये सारा कुछ जो है आपका उसी तरीके से है पैटर्न में, तो आप लोग अपने अकॉर्डिंग देख लेना, जिसमें भी आप लोग एलिजिबल होगे उसमें आप लोग अप्लाई कर सकते हो। और बाकी का जो एग्जाम पैटर्न और साथ में जो एग्जाम फीस का आपका सिलेक्शन प्रोसीजर, तो वो जो है आपका दोनों का सेम ही है, एक ही जैसा है।
और देखिए दोस्तों, हमारा जो भी कोर्सेज बनाए गए हैं आपके एग्जामिनेशन के लिए, तो यहाँ पे जो है आपका न्यू ईयर के लिए एक फ्लैट डिस्काउंट ऑफर चल रहा है आपका न्यू ईयर सेल। तो आप लोग जो है अभी आके इसमें एनरोल करोगे तो आपको जो है यहाँ पे फ्लैट ट्वेंटी परसेंट का आपको डिस्काउंट मिल जाएगा और साथ में अमेजन को गिफ्ट वाउचर विनिंग करने का भी मौका आपको मिलेगा। तो आप लोग जो है यहाँ आने के बाद ऐप में जब आप लोग आओगे तो यहाँ से जो है आप लोग कोई भी कोर्स सेलेक्ट कर लेना जो भी आपके लिए सूटेबल होगा, और आप लोग एक कूपन कोड अप्लाई करना SIRJEE ट्वेंटी ट्वेंटी टू का, तो आपको जो उस पर भी एडिशनल ट्वेंटी परसेंट का और डिस्काउंट आपको मिल जाएंगे। तो ये जो है आपका देखिए ऑफर अभी लिमिटेड पीरियड के लिए ही है न्यू ईयर का ऑफर में। तो यहाँ पे देखिए जो कोर्सेस आपका चल रहा है, जैसे कि हिंदी और जनरल इंग्लिश का आपका एक है जो कि U P P S C एक लेक्चरर और ए ई का है। इसके साथ में हमने जो है एक U P triple S C J E के लिए भी कोर्स हमने लॉन्च किया हुआ है। तो इसमें जो है आपको जी के, इंग्लिश, हिंदी और साथ में जो कंप्यूटर है तो इसका जो है लेक्चर आपको इसके अंदर में मिल जाएगा। और इन सभी कोर्सेज में आपको जो है अभी लिमिटेड टाइम के लिए जो है आपको ऑफर मिल जाएंगे। तो आप लोग जो है कोर्स को सेलेक्ट कर लेना। इसके बाद जो है आपका पेमेंट का ऑप्शन आएगा तो आप लोग वहाँ पे कूपन कोड अप्लाई कर लेना। इसके बाद जो है आपका प्राइस जो है वो रिड्यूस हो जाएगा ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट के साथ में। तो ये लिमिटेड पीरियड के लिए है, तो जो लोग भी कोर्स में इनरोल होना चाहते हैं तो आप लोग कर सकते हो। लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐप का।